दोस्तों, आज मध्य प्रदेश में चुनाव है। आज सुबह सात बजे से ही वोटर्स अपने मताधिकार का उपयोग कर रहे हैं, मतदान केंद्र पर जा रहे हैं और जबरदस्त तरीके का उत्साह भी वोटर्स के अंदर देखने को मिल रहा है कि वो वोट करने के लिए पहुंच रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, इस बार जनता साफ और सीधे लफ्जों में ये कहते हुए नजर आ रही है कि उसे ना तो पाकिस्तान में इंटरेस्ट है, ना ही हिंदू मुसलमान में इंटरेस्ट है, ना ही मन-, मंदिर के मुद्दों पर इंटरेस्ट है। मध्य प्रदेश की जनता का तो यही मानना है दोस्तों। जितने भी चैनल्स, जितने भी लोग जाकर वहां पर बातचीत कर रहे हैं मध्य प्रदेश के लोगों से, तो उनका साफ-साफ कहना है कि उन्हें बदलाव चाहिए, परिवर्तन चाहिए, उन्हें रोजगार चाहिए, उन्हें महंगाई से निजात चाहिए, उन्हें अच्छे दिन चाहिए। अब किसे वोट पड़ता है, कौन विजय होता है, ये तो वोटिंग काउंटिंग के दौरान ही पता चलेगा दोस्तों, जब वोटिंग की काउंटिंग होगी। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में कुछ ऐसे सीट्स हैं जिस पर पूरे देश की निगाहें टिकी हुई हैं, जहां पर भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेता चुनाव लड़ रहे हैं, जैसे कि कैलाश विजयवर्गीय, साथ में नरेंद्र सिंह तोमर, शिवराज सिंह चौहान, कांग्रेस के भी कई ऐसे प्रत्याशी हैं जिनकी निगाहें जो है उन पर टिकी हुई है कि कौन विजय हो रहा है और कौन पराजित हो रहा है, जनता किसे चुन रही है और किसे नकार रही है, इसकी पूरी नजर जो है आम लोगों की बनी हुई है। आज सुबह से ही मैंने आपको पहली खबर दिखाई दोस्तों कि कैसे पोलिंग बूथ के बाहर जो है हंगामा होने की बातें, खबरें जो है वो निकलकर सामने आई, गोलियां चली, पत्थर जो है बरसाए गए। लेकिन अब ये कहा जा रहा है, कांग्रेस की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी हार देखकर बौखला चुकी है, इसलिए वो कांग्रेस के प्रत्याशी, कांग्रेस के सपोर्टर्स पर गोली चलाते हुए नजर आ रही है। ये बात कांग्रेस के तमाम नेताओं और कार्यकर्ताओं की तरफ से आरोप लगाते हुए सोशल मीडिया पर कई ऐसे वीडियो शेयर किए जा रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है कि भाजपा हार को देखते हुए इस तरीके का कृत्य कर रही है। सबसे पहले मैं दोस्तों आपको एक ट्वीट दिखाना चाहूंगी जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, उन्होंने एक वीडियो शेयर करते हुए क्या लिखा है, सबसे पहले आप ये देखिए। सुरेंद्र सिंह राजपूत लिखते हैं कि दमनी मध्य प्रदेश में नरेंद्र सिंह तोमर चुनाव हार रहे हैं, हताश और निराश भाजपा हिंसा और अराजकता पर उतर आई है, प्रशासन मौन खड़ी हुई है और भाजपा के गुंडे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं पर गोली चला रहे हैं, चुनाव आयोग कहाँ है? तो ए, किसी शख्स पर, कांग्रेस के कार्यकर्ता पर गोली चलाने की बात की जा रही है कि उन्हें गोली चलाया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी के लोगों की तरफ से। वो हार देखकर किस तरीके से जो है बौखला चुके हैं, जिस वजह से वो जबरदस्त तरीके से माहौल को बिगाड़ना चाह रहे हैं।
आगे एक और खबर निकलकर सामने आ रही है दोस्तों, पीयूष बावला कांग्रेस के ही नेता हैं, वो लिख रहे हैं कि छतरपुर में कांग्रेस कार्यकर्ता की हत्या कर दी गई है। घटना का विवरण देते फफक फफक कर रो पड़े कांग्रेस प्रत्याशी। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि इस चुनाव में जो है हत्या भी हो रही है, कांग्रेस कार्यकर्ता की हत्या तक कर दी गई है। इसकी जानकारी खुद कांग्रेस के नेता की तरफ से, कार्यकर्ता की तरफ से दी जा रही है कि इस चुनाव की हार को देखते हुए लोगों के साथ मारपीट के साथ साथ उनकी हत्या तक करवाई जा रही है। ऐसा माहौल मध्य प्रदेश में बना दिया गया है और खासकर चुनाव आयोग को लेकर बड़ी-बड़ी बातें कही जा रही है कि चुनाव आयोग ने जो कहा था कि सारी सुरक्षा की व्यवस्था जो है वो तैयारी कर ली गई है, चुनाव में कोई भी किसी भी तरीके का घटना नहीं होगा, लेकिन कांग्रेस कार्यकर्ताओं को मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, हत्या की जा रही है, इसका संज्ञान चुनाव आयोग क्यों नहीं ले रहा है? ऐसा लगातार कांग्रेस की तरफ से बार-बार आरोप लगाते हुए वीडियो शेयर किया जा रहा है। दोस्तों, मध्य प्रदेश में चुनाव जो है वो लगातार वोटिंग प्रक्रिया शुरू है, लेकिन बाधित करने की तमाम जगहों से खबरें सामने आ रही है। खासकर नरेंद्र सिंह तोमर की सीट से जो है ये खबर आ रही है कि वहां पर माहौल काफी ज्यादा गर्म है और कांग्रेस कार्यकर्ता और कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हार रहे हैं, जिस वजह से ये बौखलाहट साफ तौर पर देखने को मिल रही है कि वो अपने बौखलाहट में लोगों के जान तक लेते हुए नजर आ रहे हैं, लोगों को क्षति पहुंचाते हुए नजर आ रहे हैं, गोलियां चलाते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।